नमस्कार मित्रों, Prophet666 चैनल में आपका स्वागत है। मित्रों, इस वीडियो में मैं आपको एक अत्यंत सरल और आसान परंतु बहुत ही शक्तिशाली और प्रभावी बिना मंत्र के वशीकरण प्रयोग के बारे में बताने जा रही हूँ, जिससे आप सूर्यदेव की एक अत्यंत सरल साधना से उनकी कृपा पाकर अपने मनचाहे प्रेमी या जीवन साथी को अपनी तरफ आकर्षित कर सकते हो। अब मैं आपको इस वशीकरण प्रयोग के बारे में बताने जा रही हूँ, कृपया ध्यान से सुनिए। इस वशीकरण विधि को आपको शनिवार के दिन शाम के समय ढलते हुए सूरज की पूजा करते हुए करना है। उस समय आपको एक कलश या धातु के बर्तन में स्वच्छ पीने का पानी भरकर अपने बाजू में रखना है और उसके साथ एक गुड़ का टुकड़ा भी रखना है। इसके बाद साधक ने अपनी आंखें बंद करके हाथ जोड़कर लगभग एक मिनट तक ढलते हुए सूरज की तरफ मुंह कर के शांत चित्त से खड़ा रहना है। इसके बाद साधक ने सूर्यदेव को अत्यंत विनम्रता और प्रबल इच्छा शक्ति से एक छोटी सी प्रार्थना करनी है और जिस मनचाहे स्त्री या पुरुष का प्यार वह पाना चाहता है उसकी इच्छा प्रकट करनी है। प्रार्थना करते वक्त साधक ने मनचाहे प्रेमी का नाम और मनचाहे प्रेमी के माता और पिता का नाम और खुद का नाम लेना चाहिए। मित्रों, उदाहरण के तौर से अगर साधक जिसका नाम राजेश है वह रीता नाम के लड़के का प्यार हासिल करना चाहता है, जिसके माता-पिता का नाम रमेश और अनीता है, तो उसने प्रार्थना करनी चाहिए कि हे सूर्यदेव, मैं राजेश रमेश और अनीता की पुत्री रीता का प्यार हासिल करना चाहता हूँ, कृपया मेरी पूजा स्वीकार करके मेरी मनोकामना पूरी कीजिए। उसके बाद साधक ने कलश का पानी और गुड़ सूर्यदेव को अर्पण करना है। इस वशीकरण विधि को साधक ने दूसरे दिन शाम को यानी कि रविवार के ढलते हुए सूरज के सामने इसी तरह दोहराना है। मित्रों, आप जानते ही हो कि सूर्यदेव की उपासना अत्यंत सात्विक होती है। उसी तरह यह वशीकरण प्रयोग भी एक सात्विक वशीकरण प्रयोग है।
अगर आपके मनचाहे व्यक्ति संबंधित विचार शुद्ध और नेक है तो ही यह वशीकरण प्रयोग सफल होगा, अन्यथा नहीं। मित्रों, अगर आपको हमारा चैनल पसंद आ गया हो तो कृपया सब्सक्राइब करना मत भूलिए। सूर्यदेव सबका कल्याण करेंगे।